टीवी के सबसे कॉंट्रोवर्शियल रियालिटी शोव माने जाने वाले बिग बॉस के सीजन 16 का अगास हो चुका है जिसमें कंटेस्टेंट बिग बॉस में घर में धासु एंट्री लेते नजर आए इस बार भी कई ग्लैमरस हसीनाओं ने बिग बॉस में एंट्री ली है इ जिहां खुद बिग बॉस भी दोनों की बीच की कड़वाहट को लेकर सवाल पूछ चुके हैं जिसके बाद लोगों में भी इस बात को जाने की क्रियोसिटी है कि आखिर दोनों के बीच में ऐसा क्या हुआ कि दोनों एक दूसरे को फूटी आख नहीं सुहा रहे आखिर सा दूसरे से बात करना तक पसंद नहीं करती तो आपको सालों पुराने इस मामले के बारे में बताते हैं जैसे कि आप जानते ही हैं कि सालों पहले उत्रण शोव की शुरुवात में लीड एक्टरस के तोर पर अक्टरस टीना गत्ता और एक्टरस रश्मी दिसाई लेकिन बाग में धीरे धीरे दोनों एक्टरस के रिष्टे खराब होते चलेकर दोनों ने एक दूसरे पर अनप्रोफेशनल होने का आरोप लगाया था और लड़ाई इस बात को लेकर छेड़ चुके थी कि आखर शोव के लीड हीरोई कान बने की जीहां दोनों ने इंटर इसे लेकर इंटर्व्यू में टीना ने कहा था शोव पिछले छे सालों से चल रहा है और हर कोई जानता है कि ये दो एक्ट्रोस मीठी और तपस्या यानि रश्मी दिसाई के बारे में है रश्मी ने शो को छोड़ दिया है इसलिए जाहिर है कि ये शो मेरे इर्द गिर्द घुमता है वहीं टीदर के इस पांग कर जवाब देते हुए श्री जितारी ने कहा था एक कलाकार के साथ कोई शो नहीं चल सकता दामनी जोगी दानी दिव्या सभी शो में अपना योगदान दे रहे हैं लेकिन उनके बारे में कभी बात नहीं की जाती एक एक्सपीरियंस जानता है कि एक शो कभी भी एक व्यक्ति के जरिये नहीं चलाया जा सकता जो कोई भी कहता है कि ये शो उनके बारे में वो बेहत बचकाना और अनमिच्योर है विल सालों पहले दोनों एक्सेस के बीच की कड़वाहट आज भी वैसी की वैसी बरकरार लग रही है हाला कि भाहट दूर हो पाएगी या फिर नहीं